Friends, welcome back to my channel. मैं हूं सीमा और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और आप सबका स्वागत करती हूँ तो मेरी तुलसी गार्डन में। तो देखो, अच्छी से एक क्यारी बना के हमने Tulsi ji की जो प्लांट है वो लगाया हुआ है। गार्डन के एक कॉर्नर ही रख दिया है Tulsi ji की प्लांट के लिए। तो आप समझ सकते हो इस प्लांट की वैल्यू कितना ज़्यादा है। ये एक मेडिसिनल प्लांट होने के साथ साथ ये वास्तु के हिसाब से भी बहुत शुभ होती है अपने घर पे लगाने के लिए। तो इस प्लांट को अगर आपने अभी तक नहीं लगाया तो इसको ज़रूर से ही लगा लीजिए, क्योंकि एक कमेंट्स आई थी बरसात की केयर बोलने के लिए, तो इसीलिए सोचा ये वीडियो आपके साथ शेयर कर लूँ। चैनल पे अगर न्यू है चैनल को ज़रूर से ही सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि मेरी हर वीडियो आप तक पहुँच सके। तो फ्रेंड्स, आती हूँ सबसे पहले पॉट के ऊपर। अगर आपने अभी तक नहीं लगाया तो ज़रूर से ही लगाइए। पॉट आप 8 से 10 इंच की गमला यूज़ कीजिए। मिट्टी की पॉट ही बेस्ट है, लेकिन आप इस पर जो प्लास्टिक के गमले में भी लगा सकते हो, किसी प्रकार के गमले में आप इसको लगा सकते हो। मिट्टी की अगर बात करूं, मैंने तो यहाँ सिर्फ गार्डनिंग सॉइल, एक भाग गार्डनिंग सॉइल, एक भाग बालू मिट्टी और एक भाग गोबर खाद मिला के मैंने इसको लगा दिया। आप भी ऐसा ही कर सकते हो। जितने भी घास फूस उठा हुआ है पॉट पे आप इसको हटा दो। मेरी देखो शीट तो मैंने डाली थी, इसलिए शीट के साथ साथ दूसरी प्लांट भी उठा हुआ है, तो इसको साफ करना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि अभी बारिश है। बारिश के मौसम में प्लांट अपने आप ही ग्रो हो जाती है, तो उतना ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बारिश की पानी ही इसके लिए वरदान होती है। तो अभी तो खाद की ज़रूरत नहीं होती है, बारिश की पानी ही अपने आप ही प्लांट को ग्रो कर रही है। जब बारिश थम जाए तो आप क्या करोगे, प्लांट की अच्छी ग्रोथ के लिए जो खली का पानी है, खली का पानी आप अपने प्लांट पे यूज़ कर सकते हो, क्योंकि ये एक लीफी प्लांट है तो खली नाइट्रोजन से भरपूर होती है, तो खली का पानी बेस्ट है। या फिर आप किसी भी प्रकार की लिक्विड जो सब्जी की छिलके होती है उसका पानी दे सकते हो। पूजा की फूल जो होती है उसको भिगो के उसकी पानी दे सकते हो। बनाना पील की फर्टिलाइज़र भी आप दे सकते हो। लोकेशन की अगर बात करूँ फ्रेंड्स, इस प्लांट को उतना ज़्यादा धूप से, बहुत ज़्यादा धूप से जल जाती है, क्योंकि बारिश की बाद जब तेज़ धूप आएगी तो प्लांट के लिए नुकसान होती है। तो आप क्या करोगे, अगर पॉट पे लगाया हुआ है तो लगभग मॉर्निंग की जो धूप है 2 से 3 घंटे की धूप इसके लिए काफ़ी है। तो आप इस तरीके से लोकेशन पे ही आप अपने प्लांट को लगा सकते हो। देखो प्लांट पे क्या होता है, अभी बरसात है तो प्लांट की जो पत्तियां है वो थोड़ी सी इस तरीके से ख़राब हो रही है, इंसेक्ट का भी अटैक हो रही है। इसके लिए आपको क्या करना है, आप नीम ऑयल का बरसात में तो आप नहीं करोगे, लेकिन बरसात जब थम जाएगी आप नीम ऑयल का स्प्रे ज़रूर से ही करो, बहुत अच्छी होती है नीम ऑयल का स्प्रे। अगर नीम ऑयल आपके पास नहीं है तो कर्पूर है, कर्पूर का पानी आप दे सकते हो और इस पर कर्पूर और हल्दी मिला के भी आप उसका पानी की स्प्रे भी आप कर सकते हो। लगभग हफ्ते में एक बार अगर करोगे तो उसकी जो इंसेक्ट है वो दूर भाग जाएगी। प्लांट को लंबी चलाने के लिए इसकी जितने भी इतने शीड आ रही है, देखो इस तरीके से मंजूरी जो आ रही है उसको आप थोड़ी सी उठा के आप फेंक दो। आप इसको मंजूरी के को भी आप नहीं फेंको, आप इसकी चाय बना के भी खा सकते हो या फिर पूजा के काम में ला सकते हो।
तो इस तरीके से आप अपनी प्लांट की ध्यान रख सकते हो। जब भी मिट्टी बनाओगे, मिट्टी पे एंटीफंगल पाउडर अगर अभी लगाते हो तो एंटीफंगल पाउडर या फिर हल्दी का यूज़ आप ज़रूर से ही करो, ताकि प्लांट पे जो फंगस है वो नहीं लगे। और जितना हो सके आप प्लांट की जो शीड है वो ग्रो करते रहो। अगर एक प्लांट है तो उसका चांस नहीं, हमेशा ही एक डर रहता है कि प्लांट ख़राब ना हो जाए। इसके लिए आप लगभग इस तरीके से बहुत सारे ढेर सारे प्लांट लगाते रहो, ताकि आपके पास ढेर सारा प्लांट हो और आपके प्लांट नहीं जाए आपके पास से, ठीक है। और अगर आप चाहो तो इस तरीके से जो टिप की पत्तियां हैं उसको भी आप अलग कर सकते हो, ताकि आपकी जो प्लांट है वो बुशी हो। देखो ये जो पत्तियां हैं उसको आप फेंको नहीं, उसको आप चाय बना के खा सकते हो या फिर सर्दी ज़ुकाम में भी काम आती है। और इसका आप फेस पे भी यूज़ कर सकते हो। इसकी बहुत ही अच्छी जो एक पैक है वो होती है, फेस पैक आप बना के दे सकते हो Tulsi ji की पत्ती के साथ हल्दी को मिला के। तो बरसात के मौसम में आप पानी से बचो, पानी देने से बचो। मिट्टी जब बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाए उसके बाद ही आप इस पर पानी दो, क्योंकि बरसात के पानी में ही आपके प्लांट की पानी मिल जाती है। तो बरसात में आप पानी नहीं दो, जब आप देखो कि मिट्टी बहुत ड्राई हो चुकी है उसके बाद ही आप इस पर पानी दो। तो आज की केयर इतना ही थी फ्रेंड्स, आज की वीडियो की टॉपिक इतना ही थी। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर करना, शेयर करना अपनी फ्रेंड के साथ, और चैनल पे बने रहिए। मेरे चैनल देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छे रहिए, खुश रहिए और चारों तरफ से ग्रीन बनाइए। Thank you.